नमस्कार दोस्तों, एक बार एक फिर हम नई Audiobook summary लेके आए हैं। इस चैनल पर अगर आप नए हो तो Audiobook summary channel को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब और कर लें ताकि नोटिफिकेशन ऑन रहे, जब कभी भी इस पर नई Audiobook summary आए आप हर बार इसको सुन सकें। आज हम जिस बुक की बात कर, समरी की बात कर रहे हैं वो है how to win friends and influence people by Dale Carnegie. लोगों के दिल में अपनी जगह बनाएँ। How to win friends and influence people, इसे जान लिया तो दुनिया पर राज करोगे। लोगों के दिलों में जगह कैसे बनाएँ, लोगों से काम निकलवाने का तरीका, लोगों का दिल जीते आसानी से। Ways to get people to think like you, I how to win friends and people book summary review. How to win friends and influence people by Dale Carnegie. आप अभी बुक के टाइटल को पढ़कर सोच रहे होंगे, आखिर हमें इतने सारे दोस्त बनाने की बनाने की ज़रूरत क्या है, लोगों को इन्फ्लुएंस करने की ज़रूरत क्या है। ये बात तो हमें तब समझ में आती है जब हमारे काम पड़ते हैं। यह काम से मतलब है कि जब हम मुश्किल में होते हैं तब हमारा व्यवहार ही हमारे काम आता है। यह तो हम सभी अच्छे से जानते हैं। जब मुश्किल घड़ी आती है तब हमारा कमाया हुआ व्यवहार ही हमारे काम आता है। लोगों से काम निकलवाना और उन्हें इन्फ्लुएंस करना एक कला होती है जो कि सबके पास नहीं होती है। इस कला को बुक में दिए गए रूल्स और नियम को पढ़कर सीखा जा सकता है। अगर आप इस कला से को जानना चाहते हैं तो आपके अंदर एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस होगा। जब जान जाएँगे तो इन नियमों को, तब आप दुनिया में किसी भी इंसान से अपना काम करवा सकते हैं। पॉजिटिव तरीके से आप दुनिया को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। इस बात में कोई बुराई भी नहीं है। डेल कार्नेगी ने बहुत सारे लोगों पर रिसर्च करके पाया कि लोगों से व्यवहार कैसे किया जाए, ऐसी क्या चीज़ है कि कुछ लोगों का व्यवहार इतना अच्छा होता है, सारे लोग उनकी तारीफ़ करते हैं, वहीं कुछ लोगों के व्यवहार से हर कोई चिढ़ा हुआ रहता है। अगर आप सच में चाहते हैं लोग आपको पसंद करें, आपकी बात सुने, आप भी दूसरों से अपनी बात मनवा सके, तो आपको इसे अवश्य पढ़ना चाहिए। डोंट नियम first, rule number first, don't criticise, condemn और कंप्लेन। मेरा एक दोस्त बहुत ही आवाज़ करके खाना खाता था। जब भी हम लोग साथ में खाना खाते थे उसकी ये बात मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेट करती थी। मुझे बहुत गुस्सा गुस्सा आता था। ये इंसान अपना मुंह बंद करके खाना ही नहीं खा पाता था। मैं अपने दिमाग में ही बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता था। फिर एक दिन मैं अपना गुस्सा अंदर ही नहीं रोक पाया और मैं चिल्लाने लगा, तुम अपना मुंह बंद कर कर क्यों नहीं खाना खाते हो? इतने बड़े हो गए हो, अभी भी बच्चों की तरह खाते हो, जान जानवरों की तरफ क्यों खाना खाते हो, जानवरों की तरह खाना क्यों खाते हो? यह मेरा प्राउडेस्ट मोमेंट था, नहीं था? आपको क्या लगता है? प्राउडेस्ट मोमेंट था नहीं था। इसके बाद क्या हुआ होगा? क्या आपको लगा उसने क्या कहा होगा? हाँ यार, सही कह रहे हो, मैं तो जानवर की तरह ही खाता हूँ, आज से मैं इंसानों की तरह खाना शुरू कर दूंगा। निश्चित ही निश्चित ही नहीं, उल्टा वह मुझसे गुस्सा होकर चला गया। इसके बाद में भी उसने अपनी हैबिट नहीं बदली। हम में से अधिकतर लोग यही करते हैं, दूसरों को क्रिटिसाइज और कंप्लेन करते हैं, ये होप करते हैं वह अपना बिहेवियर ठीक कर लेंगे। अब जरा ध्यान से सोचिए, कितनी बार हुआ जब आपने किसी को क्रिटिसाइज किया हो और वह वास्तव में चेंज हो गए हो? ज़्यादातर समय लोग क्रिटिसिज्म पर रेस्पॉन्ड नहीं करते हैं। इनफैक्ट न तो वो अपना बिहेवियर चेंज करते हैं, उल्टा वो यह सोचते हैं कि आप एक बुरे इंसान हैं। जब भी हम किसी को क्रिटिसाइज करते हैं तो ये दिखाते हैं कि हम हमारे अंदर कोई एम्पैथी नहीं है, हम लोग दूसरों का नज़रिया समझ ही नहीं सकते। कभी भी ऐसा मत सोचिए, आप दूसरे लोगों से बहुत बड़े हैं, आप दूसरे लोगों से ज़्यादा जानते हो क्योंकि आप बहुत नॉलेजेबल और कल्चर्ड हैं। हम सब लोग एक ही तरह के हैं, बस आपको भी दूसरों से बात करते समय यह चीज़ याद रखनी होगी। जब भी आप दूसरे लोगों से डील कर रहे होते हैं तो हमेशा यह याद रखिए, ह्यूमन बीइंग कभी लॉजिक से नहीं सोचते हैं, वह इमोशन से सोचते हैं। किसी को समझाना एक कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म हो सकता है, लेकिन क्या उन्होंने इसके लिए आपसे पूछा है? इसके अतिरिक्त आप एक बुरा काम कर रहे हैं। कोई भी बेवकूफ़ किसी को भी क्रिटिसाइज और कंप्लेंट कर सकता है, लेकिन इसके लिए एक कैरेक्टर और सेल्फ कंट्रोल चाहिए होता है। किसी को अंडरस्टैंड और फॉरगिव करना, दूसरों को गलती के लिए समझाने से पहले उनका पॉइंट ऑफ व्यू समझने की कोशिश करें। इससे आप बहुत एम्पैथेटिक मतलब पर्सन हो जाएंगे, दूसरों को और अच्छे से समझ पाएंगे। Give honest and sincere appreciation. Rule number two, feeling of importance. आपको किसी व्यक्ति से दूसरे से बात करने से पहले यह सीक्रेट पता होना चाहिए कि सिर्फ एक ही तरीका है जब भी कोई कुछ करता है, एक फंडामेंटल चीज़ है, वह यह है कि उन्हें उसे करने का मन होना चाहिए। तो आप उन्हें किसी काम को करने का मन कैसे करा सकते हैं? उनको कुछ ऐसा देखकर जिसकी उन्हें ज़रूरत है। इसको कुछ इस तरह से समझते हैं। मेरे स्कूल में एक टीचर थे जो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे। हर किसी की टाई एकदम सही लेंथ की होनी चाहिए। सामान्यतः कोई भी इस पर ध्यान नहीं दे रहा था, जो जैसे चाहता था वैसे पहन लेता था। एक दिन उन्हीं टीचर ने मुझे ग्राउंड में पकड़ा लिया क्योंकि मेरी टाई करेक्ट लेंथ की नहीं थी। वह मुझे डांटने लगे, तुम मेरी बात नहीं मानते हो। मैं भी उनसे बहस करने लगा, उनको सारे रीज़न बताने लगा मैं गलत क्यों नहीं था। उन्होंने मेरी किसी बात को न सुनते हुए सबके सामने मेरी बेइज्जती करते रहे। दूसरे दिन मेरे उन्हीं टीचर ने मेरे दोस्त को क्लास में पकड़ा उसी सेम इशू के लिए, लेकिन इस बार जो हुआ उसने मेरा नज़रिया ही बदल दिया। मेरे फ्रेंड ने सिर्फ स्माइल किया, फिर टीचर ने कहा, हाँ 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 सर, हम समझ रहे हैं, आप हम लोगों को और अधिक स्मार्ट बनाना चाहते हैं, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं अपनी टाई बाथरूम में जाकर फिक्स कर लेता हूँ। फिर ये वह टीचर ने एकदम से हंस दिए। उन्होंने मेरे दोस्त की पीठ पर हाथ रखा और उसे जाने दिया।
टीचर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था मेरे और मेरे दोस्त से, उनको पर्सनली मुझसे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वह बस एक फीलिंग ऑफ इम्पोर्टेंस को ढूंढ रहे थे। मेरे फ्रेंड ने उन्हें इम्पोर्टेंट फील करा दिया, इसलिए उनका सारा गुस्सा भी शांत हो गया। वह एक रीजनेबल इंसान भी बन गए। लोगों को क्रिटिसाइज़ करना बहुत आसान है। अगर आप लोगों को इन्फ्लुएंस करना चाहते हैं तो लोगों को कॉम्प्लीमेंट करना सीखना होगा, एप्रिसिएशन करना सीखना होगा। ये चापलूसी करने से कुछ अलग है। चापलूसी करना ऑनेस्ट नहीं होता है, ये बहुत सेल्फिश काम नहीं होता है। आप अपना पर्सपेक्टिव ही बदल दीजिए, दूसरों के अंदर अच्छी चीज़ों को ढूंढना शुरू कर दीजिए। अगर आपको किसी के अंदर कोई क्वालिटी पसंद है तो उसे बताना सीखिए। अक्सर शादियों में ऐसी प्रॉब्लम होती ही है जिसे लैक ऑफ एप्रिसिएशन कहते हैं। दूसरों को अप्रिशिएट करना सीखिए, उन्हें सिंसियर और जेन्युइन कॉम्प्लीमेंट दीजिए। इस तरीके से आप उनका दिल जीत सकेंगे, फिर वह आपको हर तरीके से हेल्प करेंगे। Rule number three, arouse in the other person an eager want. दूसरों को इन्फ्लुएंस करने का सिर्फ यही तरीका है, उनके इंटरेस्ट के बारे में बात करिए, उनको दिखाइए कि वह अपनी विशेष को कैसे पूरी कर सकते हैं। हर चीज़ जो हम लोग अपने लाइफ में करते हैं वह सिर्फ अपने लिए ही करते हैं। शादी करते हैं क्योंकि हमें सेंस ऑफ सिक्योरिटी चाहिए। हम काम करने जाते हैं क्योंकि हमें पैसे चाहिए। यहाँ तक कि लोग चैरिटी को पैसे देते हैं, वह इसलिए नहीं कि वह सेल्फलेस सेल्फलेस हैं, बल्कि इसलिए कि वह अंदर से अच्छा फील करना चाहते हैं। उन्होंने किसी की मदद कर दी उनको तो यह भी फ़र्क नहीं पड़ता उनके पैसे कहाँ जा रहे हैं, वह सिर्फ अच्छा फील करना चाहते हैं। मैं एक अच्छा इंसान हूँ। एक फ़नी इंसिडेंट हुआ था एंड्रयू कार्नेगी के साथ, जो दुनिया के सबसे बड़े आदमियों में से एक थे। उनकी बहन के दो बच्चे थे जो येल यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे। वह बहुत ही परेशान थी, उनके बच्चे वापस लेटर नहीं लिख रहे थे। तब एंड्रयू कार्नेगी ने कहा कि वह ज़रूर उनको रिप्लाई करवा देंगे। फिर उन्होंने एक लेटर लिखा। लेटर के एंड में लिखा कि मैं इस लेटर के साथ पाँच डॉलर अटैच कर रहा हूँ, लेकिन उन्होंने वह पैसे अटैच नहीं किए। कुछ ही दिनों में उनके बच्चों ने वापस एक लेटर लिखा, उनको पैसे नहीं मिले। ये थोड़ी सी फनी स्टोरी है, लेकिन यह ह्यूमन की एक फंडामेंटल चीज़ को बहुत अच्छे से समझाती है। वो चीज़ यह है कि जैसे ही आप किसी की नीड के बारे में बात करेंगे, उनका इंटरेस्ट जाग जाएगा। ऑथर ने एक और एग्जाम्पल अपनी लाइफ का दिया। उन्होंने इसको अपनी लाइफ में कैसे अप्लाई किया। वे होटल में क्लासेस लिया करते थे। एक दिन होटल के मैनेजर से उनको एक नोटिस मिला, उनका रेंट 300 परसेंट बढ़ा दिया जाएगा। अब वह नॉर्मल लोगों की तरह उनके ऑफिस में जाकर बवाल कर सकते थे, लेकिन वह शांत होकर उनके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में बात करने गए। उन्होंने कहा कि एक एडवांटेज आपको यह मिलेगा कि हाल खाली रहेंगे तो आप कभी भी किसी को भी दे सकते हैं। हो सकता है कि आप एक्सपेंसिव इवेंट करा कर ज़्यादा पैसा कमा ले, लेकिन डिसएडवांटेज यह रहेगा आप मुझसे कोई पैसा रिसीव नहीं करेंगे, क्योंकि मैं तो रेंट नहीं पे कर सकता, मैं तो चला जाऊँगा। इसके अलावा जितने लोग मेरा लेक्चर सुनने आते हैं, वो सब आपके होटल देखते हैं, आपकी फ्री पब्लिसिटी होती है। अगर यहाँ लेक्चर नहीं होंगे तो लोग आपके होटल के बारे में नहीं जानेंगे, वो कभी यहाँ नहीं आएँगे भी नहीं। अगले दिन उनसे कहा गया कि उनका रेंट सिर्फ फिफ्टी परसेंट बढ़ाया जा रहा है। वह ये सब इसलिए कर पाए क्योंकि उन्होंने दूसरों की नीड्स के बारे में बात की थी। उनको पता होना चाहिए कि दूसरे इंसान को वैल्यू कैसे दी जाए। उनके लिए वह चीज़ इंटरेस्टिंग बनाइए, ऐसा सोचिए कि उनको क्या चाहिए, फिर आपको किसी से भी हेल्प मिल जाएगी। Rule number four, to make anyone like you. अगर आप लोगों को इन्फ्लुएंस करना सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले ये ज़रूरी है कि वह आपको लाइक करें। काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो बचपन से ही लाइकेबल होते हैं। ये लोग तो पैदा होते ही बहुत चार्मिंग थे, लेकिन हम बाकी लोगों को ये सारी चीज़ें खुद से सीखनी पड़ती है। इन पॉइंट्स के बारे में जानकर आप किसी से भी अपने आप को लाइक करवा लेंगे। Become a genuinely interested in other people. मैं हमेशा से बुक्स, साइकोलॉजी और दूसरी नई चीज़ सीखने में इंटरेस्ट रखता था। यह मेरा पैशन था। मैं जब भी किसी से मिलता तो हमेशा उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करता था। मैं ये सोच कर करता था, जब मैं बात कर ही रहा हूँ तो बकवास चीज़ों के बारे में बात करने से अच्छा है मैं उन चीज़ों के बारे में बात करूँ जिनसे मुझे इंटरेस्ट है। ज़रा ध्यान से सोचिए, यह एक बहुत सेल्फिश तरीका है। इस बात का एहसास तब हुआ जब मैंने एक पार्टी में एक अजनबी से बात की। वह बार बार अपने म्यूजिक के पैशन के बारे में बोलता जा रहा था, डिफरेंट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में, जिसमें मुझे कोई इंटरेस्ट ही नहीं था। उस आदमी के प्रोफेशनल म्यूजिशियन होने के बावजूद मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मुझे वह आदमी पसंद ही नहीं आया। वह इसलिए था क्योंकि वह सिर्फ अपने इंटरेस्ट के बारे में बात कर रहा था। तभी मुझे रियलाइज़ हुआ, जब तक मैं यही करता आ रहा था, तब मैंने सोचा कि मुझे उसके इंटरेस्ट के बारे में बात करनी चाहिए। मैं म्यूजिक के बारे में उससे पूछने लगा। उसने म्यूजिक की शुरुआत जैसे शुरू की, कैसे शुरू की, अब तक कहाँ कहाँ परफॉर्म किया, आगे उसके क्या गोल्स हैं, ऐसे बहुत से प्रश्न। इस कन्वर्सेशन के बाद उस लड़के ने कहा कि मैं सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग इंसान था, लेकिन मैंने तो उसे अपने बारे में कुछ बता ही नहीं था। ज़्यादा टाइम तो सिर्फ उसी ने ही बोला था, लेकिन मैंने उसकी पर्सनैलिटी में एक जेन्युइन इंटरेस्ट दिखाया था। उसकी पर्सनैलिटी में जेन्युइन इंटरेस्ट दिखाने से इसलिए उसको लगा कि मैं भी एक इंटरेस्टिंग इंसान हूँ। इसके बाद उसने मुझे एक कॉन्सर्ट के फ्री टिकट दिए। ये ऐसा बेनिफिट था जो मुझे नहीं मिलता अगर मैं उसमें इंटरेस्ट नहीं दिखाता।
स्माइल, आपको दूसरों को देखकर खुश दिखना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि दूसरे आपको देखकर खुश हो तो यही चीज़ आपको उनके लिए भी करनी होगी। इसका सबसे ईजी तरीका है आप उनको देखकर स्माइल करिए। जब आप किसी छोटे बच्चे को देखते हैं, वह आपको देखकर स्माइल करता है तो आप भी उसकी स्माइल को रिटर्न करते हो। हम इंसान भी इसी तरीके से वाइड हैं। जब भी कोई हमें देखकर स्माइल करता है तो हमारे अंदर से भी आर्ग्यू आता है, हम भी स्माइल करें। अब आप सोच रहे होंगे मैं स्माइल करना ही नहीं चाहता हूँ तो मैं क्या करूँ? तो ये बहुत सिंपल है, बस आप अपने आप को स्माइल करने के लिए फोर्स करिए। काफ़ी स्टडीज़ से यह पता चला है, बस खुशी को एक्ट करने से या फेक स्माइल करने से आप हैप्पी हो जाते हैं। जब आप किसी ऐसे इंसान से मिले जिसको आप पहले से जानते हैं, तब फ़ौरन स्माइल मत करिए, बस थोड़ी देर रुककर उनकी शक्ल देखिए जैसे आप उन्हें पहचानने की कोशिश कर रहे हैं, फिर स्माइल करिए। इससे उन्हें लगेगा वह स्पेशल हैं, आपने सिर्फ उनके लिए स्माइल की है, इसे बार बार मत करिए। बी ए गुड लिसनर। एक बार मैंने एक टैक्सी हायर की, जैसे ही मैं टैक्सी में बैठा, ड्राइवर ने मुझे है किया और मेरा नाम पूछ लिया। उसके बाद बस छोटी मोटी बातें होने लगी। ड्राइव के आखिर में मैं सोचने लगा वह ड्राइवर तो बहुत अच्छा इंसान है। फिर मैंने ध्यान से सोचा कि उसने मुझसे कोई इंटरेस्टिंग बात भी नहीं की। इनफैक्ट वह तो इतना अच्छा इंसान भी नहीं था, लेकिन उसने कुछ ऐसा किया, वह बार बार कन्वर्सेशन में मेरा नाम बोलता गया। हमेशा याद रखिए, एक इंसान का नाम सबसे स्पेशल वर्ड होता है। आपकी पूरी आइडेंटिटी, आपकी हर चीज़ आपके नाम से ही अटैच होती है। ज़्यादातर लोग अपने नाम को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, यह बहुत बुरा इंप्रेशन डालता है। जब आपने किसी से उनका नाम पूछा, फिर थोड़ी सी ही देर में उसे भूल जाएँ। ऐसे ही जब आप किसी कस्टमर केयर में बात करते हैं तो उधर से आवाज़ आती है, good morning sir, I am Ashi, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? तब अगर आप रिप्लाई करें, hello Ashi, how are you, फिर आप अपनी समस्या उनके साथ शेयर करें, तब आप एक प्रभावशाली तरीके से अपनी समस्या हल करवा सकते हैं, क्योंकि सामने वाला भी दिन भर के काम के बोझ से थका महसूस करता है। ऐसे में आपका थोड़ा सा अच्छा कन्वर्सेशन उन्हें रिलैक्स कर देगा। आप अपने कन्वर्सेशन के बीच में उनका नाम अवश्य लेते रहें, वह आपकी समस्या के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। Importance of your name for, मैं अपने एरिया के एक डॉक्टर के बारे में बताता हूँ। ये डॉक्टर ज़्यादा फेमस है दूसरे अन्य डॉक्टरों के कंपैरिजन में। वह दोगुने पेशेंट देखते हैं, लेकिन मुझे ये बात समझ नहीं आई, एक डॉक्टर किसी दूसरे डॉक्टर से कैसे बेहतर हो सकता है। सभी डॉक्टर इक्वली क्वालिफाइड थे, हर कोई एक अच्छा डॉक्टर था। फिर मैंने उनके साथ एक अपॉइंटमेंट बुक की, तब मैं समझ गया कि हर कोई उन्हें क्यों पसंद करता था। जैसे ही मैं अंदर घुसा, उन्होंने मेरी हर बात को ध्यान से सुना। पहले तो उन्होंने मेरी सिम्टम्स के बारे में बात ही नहीं की। वह मेरे काम के बारे में, कहाँ से मैं हूँ, इन सब विषयों पर बात करते रहे। बहुत ही ध्यान से वह मेरी बातें सुन रहे थे। फिर मेरे रियलाइज़ करे बगैर धीरे धीरे मेरे सिम्टम्स पूछ लिए। उन्होंने फिर मुझे अपनी डायग्नोसिस दे दी। इस पूरे टाइम में वो अपने बहुत ही पर्सनली मेरी बात, सारी बात सुन रहे थे। मुझे रियलाइज़ हुआ कि वह क्यों इतने फेमस है, इसलिए नहीं कि वह अन्य डॉक्टरों की अपेक्षा ज़्यादा क्वालिफाइड थे, बस इसलिए था कि वह बहुत ज़्यादा ध्यान से सुन रहे थे। ज़्यादातर यही होता है कि जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, बहुत जल्दी जल्दी आप आपके सिम्टम सुनकर पर्चे में कुछ लिख देते हैं, फिर आपको भेज देते हैं। इन सब निष्कर्ष का यही है कि अगर आप एक अच्छा कन्वर्सेशनलिस्ट बनना चाहते हैं तो एक अच्छे लिसनर बनिए, दूसरे इंसान को अपने बारे में बात करने के लिए इनकरेज करिए। तो दोस्तों, ये बुक समरी आपको अच्छी लगी तो इस बुक समरी को आप इस ऑडियो बुक पे सुन सकते हैं। और ये आप अगर बुक आपको परचेज करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तो उस डिस्क्रिप्शन के लिंक पे जाकर आप इस बुक को खरीद सकते हैं। तो ये आज की बुक समरी यहीं पर समाप्त होती है दोस्तों, धन्यवाद। और इस चैनल को आप लाइक एंड सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन में जाकर इस लिंक से इस बुक को आप खरीद सकते हैं।